नमस्कार तो दोस्तो जैसा आप सभी को बता है कि मैं हर सप्ता आपके लिए एक बहुत ही खास वीडियो बनाता हूँ जिसमें केवल आपके सवालों के जवाब में लेकर आता हूँ जो कमेंट्स आप करते हैं उनी में से कुछ एक कोमन सवाल उनके जवाब लेकर मैं आप सभी के समक्ष पुन्य उपस्त हूँ नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्टर रोबिन सर्मा आप सभी का स्वागत करता हूँ पहला सवाल जो एक दर्सक ने मुझे से पूछा है नाम लेना मुझे उचित नहीं लग रहा उन्होंने कहा है कि आपने जो नुष्खा बताया है वो कौन सी कमपनी बनाती है हमें बना बनाया किस प्रकार मिल सकता है और क्या आप इस नुष्खे की गारंटी लेते हैं तो मैं अपने उन सभी दर्सकों से बहुत ही विनम्रता के साथ कुछ बाते बोलना चाहूंगा जिनके मन में इस प्रकार के सवाल उठते हैं पहली बात अगर कोई कमपनी ही बनाती होती तो आपको नुष्खे बताते समय मैं बता देता कि एक खास कमपनी इस नुष्खे को बनाती है आप बना बनाया बाजार से ले सकते हैं मैं नहीं कहता कि मेरे द्वारा बताये गए सभी नुष्खे मेरे हैं परंतु बहुत से नुस्कों पर मैंने काम किया है, मेरे कई वर्षों की मेहनत है और इश्वर की कृपा से मुझे परिणाम बहुत अच्छे प्राप्त हुए है, वही नुस्के मैं आप सभी के साथ साजा करता हूँ, मेरा किसी कंपनी से कोई भी लेना देना नहीं है, या बा तो मैंने आपको नुस्का बतला दिया है, आप किसी आईरवेदाचारे की सहायता से, या फिर आप मुझ से संफर्क करके इस नुस्के को प्राप्त कर सकते हैं, और तीसरी बात इन्होंने पूछा कि क्या आप गारंटी लेते हैं, ये बात मैं जितनी बार सुनता हूँ, उ मैं एक आईरवेदिक चिकेच्सक हूँ, भगवान नहीं हूँ, पूरी इमानदारी और बुद्धी मता से अपने कर्म को करने का प्रियास करता हूँ, और इसी कारन मुझे सफलता की प्राप्ती होती है, परन्तु फिर मैं आपसे कहूँगा, मैं भगवान नहीं हूँ, मैं क्या आपने कभी किसी अलोपैथिक डोक्टर के पास जाकर ये सब्द यूज किया है, क्या आप गारंटी लेते हैं, वहाँ जाकर आप अपने जीवन की पूरी जमापूंजी लुटा आते हैं, साथ में यह भी वहाँ पर हस्ताक्षर करके देते हैं, कि मरीज के साथ जो कु मेवारी होगी, डोक्टर की कोई गलती नहीं है, तब आपके मुझ से ये बात क्यूं नहीं निकलती, क्यूं केवल आयरवेद और होमेपैथिक डोक्टरों के पास आकर ही आपको इस शब्द का प्रियोग करना होता है, चलिए छोड़िए, अब आते अपने दूसरे सवाल पर इन्होंने मुझे लिखा है कि बहुत लंबे समय से मल के साथ चिकना सफेद स्राव होता है, मैंने बहुत से ऐलोपैथिक, आयरवेदिक, होमेपैथिक दवाईयों के माध्यम से इलाज करवाने का प्रियास किया, एक बार लाब तो अवश्य प्राप्त होता है, दोस्तो अभी कुछ दिनों पहले मैंने एक वीडियो बनाया था, उसका टाइटल कुछ ऐसा था कि जब कोई भी दवा काम ना करें, सभी दवाईया फैल हो जाएं, तब आप क्या करें, दरसल उस वीडियो की दिशा थोड़ी अलग अवश्य थी, परन्तु उस वीडियो मे मैंने आप सभी के साथ जिक्र किया था कि जब सरीर के अंदर बहुत अधिक मात्रा में अवैंचनिय पदार्थ, अप्सिष्ट पदार्थ, तक तोई घटे हो जाते हैं, तब समस्या कुछ दिनों तक दवाईयो आदी के माध्यम से दूर अवश्य हो जाती है, परन्तु उस में जड़ सही छुटकारा नहीं मिल पाता, तो ऐसी किसी भी अवस्था में आप सब से पहले अपने सरीर की सुध्धि कीजिए, और इस प्रकार की अवस्था में पंच कर्म जो की आईरवेद का ही एक अंग है, बहुत लाब प्रतान करता है, पहले पंच कर्म आदी माध्य बहुत ही उत्तम प्राप्त होगा, तो जो भी दर्शक किसी ऐसी बीमारी से पीडित है, जो बहुत लंबे समयता कोशिद्यों का प्रियोग करने के पश्चाद भी आपका पीछा नहीं छोड़ रही है, तो ऐसे रोगियों को समय समय पर अपनी आंतरिक शुद्धी पंच कर माधी माध्यमों से अवश्य ही करवा लेनी चाहिए, चली अब आते अपने तीसरे सवाल पर, यहां हमारे एक युवा दर्शक हमसे पूछते हैं कि सुपने दोस्त की समस्या का समाधान, हमें बताईए, इस समस्या पर मैं पहले भी बहुत से वीडियो बना चुका हूँ, आप उन्हें अवश्य देखेगा, इसके अलावा आप यह पता लगाने का प्रियास कीजिए सरोपर्थम कि आखिर क्यों यह समस्या मुझे परेशान कर रही है, सो में से सत्तर परतिशत मेरे पास जो इस समस्या के मरी जाती हैं, उन्हें कब्ज की सिकायत होती है, तो सब से उत्तम प्रभाव दिखाती है, परंतु फिर आप सभी से एक छोटी सी बात कहना चाहूंगा, अपनी कब्ज की समस्या अपने पाचन तंत्र को आप सबल बनाए रखिए, वो सब से पहला कार्य आपको करना होगा, चोथा सवाल, हमारे एक ऐसे दर्शक्चे आया है, जो पि पूर्णते समाप्त हो चुकी है, तो मैं सबसे पहले उन्हें कहना चाहूंगा कि क्या आपका ब्लड शुगर लेवल अभी ठीक चल रहा है, इसका पता लगाने के लिए आप एक बार HbA1c टेस्ट करवाईए, टेस्ट का नाम मैं आपको स्क्रीन के ओपर यहीं कहीं पर ल इसके अलावा आप अपने ब्लड शुगर लेवल को नियंतरित रखने के लिए गुडमार, सदाबहार, सोफ, नीम, जामुनादी चीजों का प्रियोग कर सकते हैं, परन्तु यह एक ऐसी बिमारी है जिसके अंदर यदि आप अपने ब्लड शुगर लेवल को नियंतरित आउ सकता होगी और यह केवल आईरवेद के माध्यम से ही संभव है वो भी बिना किसी नकारात्मत प्रभाव के इसके लिए मैं कई बार आपको बता चुका हूं कि वसंत कुस्माकर रस और सिलाजीत सर्वत्तमोशिदी है परन्तु यदि आप चाहें तो अशुगंदा कोच भी चोन सिद्ध मकरध्वज पून चंद्रोदेरा से स्वान भस में हीरक भसमादी ओसिद्यों का प्रियोग कर लाब की प्राप्ति कर सकते हैं मदुमे के चलते आई 80-90 परतिशत कमजोरी इन ओसिद्यों का प्रियोग करने पर दूर अवश्य हो जाती है परन्तु बहुत अधिक योन दुर्बलता की आउस्था में आपको अन्य बहुत सी ओसिद्यों का प्रियोग करने की आउस्था पड़ सकती है और उसके लिए आपको किसी आयरवेदिक चिकित्सक के परामर्स की अत्यन तदिक आउस्था होगी चलिए अब आते अपने पाच्वी सवाल पर ह हमारे एक युवा दर्सक ने हमसे पूछा है कि मुहासे की समस्या के चलते मेरे चेहरे पर दाग धब्बे हो गए हैं इसके लिए मुझे क्या करना चाहिए दर्सको मेरा एक दूसरा चैनल है गुणी आयरवेद अभी उस पे कुछ दिनों पहले ही मैंने कुमकुमादी तेल के बारे में एक वीडियो बना कर डाला था उसके बारे में जानकारी आपको देने का प्रियास किया था उसका लिंक में आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बो पुतम अन्य ही कोई ओशद होगी आपको इसका प्रियोग करने पर 6-7 दिनों में लाब मिलना प्रारंभ हो जाएगा इसका प्रियोग किस प्रकार करना है उसके लिए एक बार वीडियो और से देख लीजेगा लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बोक्स में मिल जाएग तो दोस्तों मुझे पता है कि मैंने आपके केवल कुछ ही प्रशनों का जवाब दिया है परन्तु एक सीमित समय में सभी प्रशनों का जवाब दे पाना भी मेरे लिए संभव नहीं है आशा करता हूँ आप यह मेरी मजबूरी समझ रहे होंगे यदि आपके मन में कोई प्रशन है कोई सवाल है तो नीचे कमेंट्स के माध्यम से हमें बताईए और जाने से पहले इस वीडियो को शेर कीजिए हमें सब्सक्राइब कीजिए और अभी के लिए आग्या दीजिए मिलते आगले वीडियो में नमस्कार